नमस्कार दोस्तों, Electrical Technician चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, यदि आप कोई interview देने जा रहे हो या फिर interview देने का सोच रहे हो तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको टॉप फाइव क्वेश्चन बताने वाला हूँ जो कि इलेक्ट्रीशियन के interview में पूछे ही जाते हैं। दोस्तों, ये जो क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ ये सभी क्वेश्चन रिसेंटली मेरे एक फ्रेंड को पूछा गया है, यानी कि मेरा एक फ्रेंड interview देने गया था इलेक्ट्रीशियन के लिए, तो उससे ये सभी क्वेश्चन पूछे गए, तो उन्हीं क्वेश्चन को मैं आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, जो हमारा पहला क्वेश्चन है, पहले क्वेश्चन में पूछा गया है कि मेगर क्या है और मेगर का उपयोग क्यों किया जाता है। तो दोस्तों, यहाँ पे आपको answer केवल ये बताना है कि सर मेगर एक ऐसा उपकरण है जो इंसुलेशन का रेजिस्टेंस मापने के लिए उपयोग किया जाता है। ठीक है दोस्तों, दोस्तों इसका मतलब एक बार समझ लीजिए। देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपके लिए मैंने एक मेगर का पिक्चर शो कर दिया हूँ। दोस्तों, ये हमारा मेगर होता है। इस मेगर का उपयोग हम किसी भी केबल का या फिर मोटर का इंसुलेशन का रेजिस्टेंस मेजर करने के लिए करते हैं। जैसे कि आपने देखे होंगे कि ये जो हमारा केबल होता है, केबल में बहुत सारे कोर होते हैं। अब यहाँ पे जो हमारा आर फेस का कोर है, वाई फेस का और बी फेस का कोर है, उन दोनों के बीच में इंसुलेशन का रेजिस्टेंस कितना है उसको मेजर करना हो तो हम इस मेगर का उपयोग करते हैं। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों यदि आपसे interview में यह भी पूछा जाता है कि मेगर का उपयोग कहाँ किया जाता है, तो आपको answer केवल ये बताना है कि मेगर का उपयोग हम केबल का इंसुलेशन को टेस्ट करने के लिए यानी कि मेजर करने के लिए करते हैं, और हम मोटर को चेक करने के लिए भी मेगर का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों यदि आपसे इस प्रकार का क्वेश्चन पूछा जाता है कि मेगर क्या है और मेगर का उपयोग क्यों किया जाता है, तो आपको answer केवल ये देना है कि मेगर एक ऐसा उपकरण है जो कि इंसुलेशन का रेजिस्टेंस को मापता है। ठीक है दोस्तों, केवल answer आपको इतना ही देना है। और साथ ही साथ में आप इसका काम बताना चाहो तो आप ये बता सकते हो कि केवल मेगर का उपयोग से हम केबल का इंसुलेशन को मेजर कर सकते हैं या फिर मोटर को भी चेक करने के लिए हम मेगर का उपयोग करते हैं। ठीक है दोस्तों, अब चलते हैं दोस्तों हम सेकंड क्वेश्चन पे। जो हमारा सेकंड क्वेश्चन है ये है स्टार डेल्टा Starter पे, यानी इस क्वेश्चन में ये पूछा गया कि स्टार डेल्टा Starter क्यों उपयोग किया जाता है। दोस्तों ये जो क्वेश्चन है ये बहुत ही ज्यादा पूछा जाता है। ये जो क्वेश्चन है ये मुझसे भी बहुत बार interview में पूछा जा चुका है। ठीक है दोस्तों, अभी तक मैंने लगभग बीस interview दे चुका हूँ और सभी interview में लगभग लगभग ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, तो इसका answer आपको मालूम होना बहुत ही जरूरी है। तो दोस्तों यदि आपसे interview में ये पूछा जाता है कि स्टार डेल्टा Starter क्यों उपयोग किया जाता है, तो आपको केवल answer ये देना है कि स्टार डेल्टा Starter का इस्तेमाल मोटर के स्टार्टिंग करंट को कम करने के लिए करते हैं। दोस्तों जैसे कि आपको मालूम है कि जो हमारा इंडक्शन मोटर होता है, इंडक्शन मोटर का जो स्टार्टिंग करंट होती है बहुत ज़्यादा होता है, तो हम क्या करते हैं वहाँ पर स्टार डेल्टा Starter लगा देते हैं। स्टार डेल्टा Starter लगाने से क्या होता है, जो स्टार्टिंग करंट है वो कम हो जाती है। किस प्रकार से कम होता है यदि आप जानना चाहते हो तो मैंने एक वीडियो बनाया था, उस वीडियो का लिंक मैंने यहाँ पे दे दिया हूँ, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है, वहां पे आप क्लिक करके इसके बारे में अधिक जानकारी ले सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे आपको केवल answer ये देना है कि स्टार डेल्टा Starter का उपयोग हम स्टार्टिंग करंट को कम करने के लिए करते हैं।
दोस्तों यहाँ पे एक और क्वेश्चन बनता है, इस क्वेश्चन में आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि स्टार डेल्टा Starter किस प्रकार से स्टार्टिंग करंट को कम कर देता है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको answer ये देना है कि जो हमारा स्टार डेल्टा Starter होती है उसमें जब हम मोटर को चालू करते हैं तो जो मोटर का वाइंडिंग होता है उसको हम पहले स्टार में कनेक्ट करते हैं। तो दोस्तों मोटर के वाइंडिंग को स्टार में कनेक्ट करने से मोटर के वाइंडिंग को रूट थ्री वोल्टेज मिलता है, यानी कि मोटर के वाइंडिंग को कम वोल्टेज मिलता है, जिसके कारण से हमारा जो मोटर का स्टार्टिंग करंट है वो कम हो जाती है। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों यहाँ पे इसके रिगार्डिंग आपको दो तीन चीज़ें और मालूम होना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पे आपको ये मालूम होना चाहिए कि जो हमारा स्टार डेल्टा Starter होती है इसमें तीन कॉन्टेक्टर का इस्तेमाल किया जाता है, एक मेन कॉन्टेक्टर, एक डेल्टा कॉन्टेक्टर और एक स्टार कॉन्टेक्टर। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों यहाँ पे स्टार डेल्टा Starter से एक और क्वेश्चन पूछा जा सकता है, जिसमें आपसे ये पूछा जा सकता है कि जो हमारा स्टार डेल्टा Starter होती है इसमें तीनों कॉन्टेक्टर में से कौन सा कॉन्टेक्टर सबसे पहले ऑन होता है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको answer बताना है स्टार कॉन्टेक्टर। ठीक है दोस्तों, जब हम मोटर को स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हमारा स्टार कॉन्टेक्टर ऑन होती है। ठीक है दोस्तों, दोस्तों आपसे interview में स्टार डेल्टा Starter का POWER wiring और CONTROL Wiring भी बनाने के लिए बोला जा सकता है, तो आपको CONTROL Wiring और POWER wiring का भी नॉलेज होना चाहिए। उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, आप वहाँ पे क्लिक करके उसके बारे में सीख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है कि RCCB क्या होती है और कितने मिली एम्पियर का RCCB हमें यूज करना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन ये है कि RCCB क्या है, तो आपको answer यहाँ पे ये देना है कि RCCB एक करंट सेंसिंग डिवाइस है जो कि कनेक्टेड सर्किट में अर्थ फॉल्ट होने पे सर्किट को डिस्कनेक्ट कर देता है। इसका मतलब क्या है एक बार समझ लीजिए। तो दोस्तों देखिएगा यहाँ पे जो हमारा RCCB है, इस RCCB के आउटगोइंग टर्मिनल से जितने भी हम लोड को कनेक्ट करेंगे, यदि उनमें से किसी भी एक टर्मिनल पे यानी कि किसी भी एक वायर में यानी कि किसी भी एक लोड पे किसी प्रकार का अर्थ फॉल्ट होता है, अर्थ फॉल्ट का मतलब कि कोई जो फेस वायर है वो किसी बॉडी से टच हो जाता है यानी कि ग्राउंड हो जाता है, तो उस कंडीशन में क्या होगा, करंट क्या होगा, ग्राउंड में फ्लो होने लगेगा। तो उस कंडीशन में क्या होता है कि ये जो हमारा RCCB ये पावर सप्लाई को ब्रेक कर देगा, यानी कि यहाँ का पावर सप्लाई यहाँ पे नहीं पहुंच पाएगा। ठीक है दोस्तों, तो एक तरह से हम ये कह सकते हैं कि जो हमारा RCCB होता है ये हमें इलेक्ट्रिक शॉक से बचाता है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे आपको answer मालूम चल गया होगा कि आपको क्या answer देना है। आपको answer ये देना है कि RCCB एक प्रकार का करंट सेंसिंग डिवाइस होता है जो कनेक्टेड सर्किट में अर्थ फॉल्ट होने पे सर्किट को डिस्कनेक्ट कर देता है। केवल आपको answer इतना ही देना है। ठीक है दोस्तों, दोस्तों जैसे कि यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा गया था कि कितने मिली एम्पियर का RCCB हमें यूज़ करना चाहिए, तो आपको answer यहाँ पे देना है थर्टी मिली एम्पियर का RCCB हमें हमारे घर में इस्तेमाल किया जाना चाहिए। दोस्तों यहाँ पे हमारे घर में या फिर कहीं भी इस्तेमाल करते हैं तो हमें थर्टी मिली एम्पियर का ही RCCB इस्तेमाल करना चाहिए। दोस्तों इंडस्ट्री में आपने देखे होंगे कि जो हमारा RCCB होता है वहाँ पे हंड्रेड मिली एम्पियर का भी RCCB इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि जो हमारा थर्टी मिली एम्पियर का RCCB होता है वो बहुत ज़्यादा ट्रिपिंग होता है, यानी कि जो हमारा लाइटिंग सर्किट होती है उसमें यदि हम थर्टी मिली एम्पियर का RCCB लगा देते हैं तो बहुत ज़्यादा ट्रिपिंग होती है। तो उस ट्रिपिंग को कम करने के लिए हंड्रेड मिली एम्पियर का RCCB इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों यदि आप मार्केट में RCCB खरीदने जाते हैं तो वहाँ पे आपको केवल तीन टाइप का RCCB मिलेगा, एक थर्टी मिली एम्पियर का, दूसरा हंड्रेड मिली एम्पियर का और तीसरा तीन सौ मिली एम्पियर का। ठीक है दोस्तों, RCCB केवल तीन टाइप के बनाए जाते हैं, thirty milli ampere, hundred milli ampere और थ्री हंड्रेड मिली एम्पियर का। अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो दोस्तों यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा जा रहा है वो सीरीज मोटर के बारे में पूछा जा रहा है। इसमें यह पूछा जा रहा है कि जो हमारा सीरीज मोटर है उसको हम बिना लोड के क्यों नहीं चालू करते हैं। तो दोस्तों इसका answer देने के लिए आपको केवल ये बताना है कि सीरीज मोटर का स्टार्टिंग टॉर्क बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए सीरीज मोटर को हमेशा लोड के साथ कनेक्ट करके ही चालू करना चाहिए। ठीक है दोस्तों, यदि आपसे interview में ये पूछा गया है कि क्यों सीरीज मोटर को नो लोड पर चालू नहीं करते हैं, तो आपको answer केवल ये देना है कि सीरीज मोटर का स्टार्टिंग टॉर्क बहुत ज़्यादा होता है, इसीलिए सीरीज मोटर को हमेशा लोड के साथ कनेक्ट करके चालू करना चाहिए। अब दोस्तों यहाँ पे बात हो रही है सीरीज मोटर क्या, तो सीरीज मोटर से रिगार्डिंग दो तीन चीज़ें और जान लीजिए। देखिए दोस्तों, जो हमारा सीरीज मोटर होता है उसका उपयोग हम क्या करते हैं, ट्रेन के लिए, एलिवेटर के लिए या फिर होस्ट के लिए करते हैं। होस्ट का मतलब ये होता है कि जो हम लोड उठाने के लिए उपयोग करते हैं ना, जो क्रेन होती है उसको होस्ट कहा जाता है, तो उसके लिए हम सीरीज मोटर का ही उपयोग करते हैं। जो हमारा एलिवेटर होता है, एलिवेटर में भी हम सीरीज मोटर का इस्तेमाल करते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे जो हमारा सीरीज मोटर है, इस सीरीज मोटर को स्टार्ट करने के लिए एक स्टार्टर का उपयोग किया जाता है और उस स्टार्टर को हम कहते हैं टू पॉइंट स्टार्टर। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। जो हमारा लास्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि यूनिवर्सल मोटर क्या है। तो दोस्तों यदि आपसे interview में यूनिवर्सल मोटर के बारे में पूछा जा रहा है तो आपको answer केवल ये देना है कि यूनिवर्सल मोटर एक विशेष प्रकार का मोटर है जिसे डीसी पावर सप्लाई और एसी पावर सप्लाई के द्वारा चलाया जा सकता है। ठीक है दोस्तों, यानी कि जो हमारा यूनिवर्सल मोटर होता है इसको इस प्रकार से डिजाइन किया जाता है कि उसको हम एसी पावर सप्लाई और डीसी पावर सप्लाई दोनों के द्वारा रन करा सकते हैं, यानी कि चालू कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों ये जो हमारा यूनिवर्सल मोटर होता है इसका भी स्टार्टिंग टॉर्क बहुत ज़्यादा होता है, इसीलिए इसको भी हम एसी का सीरीज मोटर कहते हैं। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे आपको answer ये देना है कि यूनिवर्सल मोटर एक विशेष प्रकार का मोटर है जिसको हम डीसी पावर सप्लाई और एसी पावर सप्लाई के द्वारा वर्क करा सकते हैं। और जो हमारा यूनिवर्सल मोटर होता है उसका स्टार्टिंग टॉर्क बहुत ज़्यादा होता है, इसीलिए यूनिवर्सल मोटर को हम एसी का सीरीज मोटर भी कहते हैं। ठीक है दोस्तों, दोस्तों यहाँ पे यूनिवर्सल मोटर से रिगार्डिंग दो तीन चीज़ें आप जान लीजिए। ये जो हमारा यूनिवर्सल मोटर होता है, यदि हम इसको नो लोड पे चलाते हैं, यानी कि कोई भी लोड कनेक्ट नहीं करते हैं, तो इसका जो आरपीएम है वो पच्चीस हज़ार आरपीएम तक हो सकता है, यानी कि बहुत ज़्यादा आरपीएम हो सकता है। ठीक है दोस्तों, ये जो हमारा यूनिवर्सल मोटर होता है इसका उपयोग हम ड्रिल मशीन में, हेयर ड्रायर, टेबल फैन और ग्राइंडर में करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों यहाँ पर मैंने आपके लिए केवल पाँच क्वेश्चन लिए थे जो कि interview के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दोस्तों यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो पर लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिएगा। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।